एक ही समय में दो मंत्री एक ही तरह की बातें क्यों कर रहे थे? क्या niranjan jyoti और गिरिराज सिंह दोनों के ही बयान फिसल रहे थे? सोमवार सुबह पूर्वी Delhi के दिलशाद गार्डन के एक church में आग लग गई। ईसाई समुदाय को लगता है कि किसी ने जानबूझकर गड़बड़ी फैलाने का प्रयास किया। वे प्रधानमंत्री से न्यायिक जांच की मांग कर रहे हैं, लेकिन Delhi पुलिस ने एसआईटी का गठन कर दिया है। इस घटना की निंदा तो सबने की है। वहां पर BJP के ही सांसद मनोज तिवारी पहले पहुंचे, बाद में अन्य दलों के नेता भी। अच्छी बात है कि किसी भी दल ने इस मामले को लेकर अभी भड़काऊ बातें नहीं की है, लेकिन कहीं ना कहीं इन घटनाओं के बहाने व्यापक रूप से ऐसी बहस पैदा करने का प्रयास तो नहीं है जिनके दम पर सांप्रदायिक भावुकता पैदा की जा सके। जब संसद में केंद्रीय राज्य मंत्री niranjan jyoti के बयान पर हंगामा हो रहा था, तब सीपीएम नेता ने सीताराम येचुरी ने कहा कि मंत्री के खिलाफ एफआईआर होनी चाहिए। उन्होंने तृणमूल कांग्रेस के सांसद तापस पाल के एक बयान का हवाला दिया कि माफी मांगने के बाद भी अदालत ने उनकी गिरफ्तारी का आदेश दिया था। इसी साल जुलाई में तापस पॉल ने कहा था कि अगर सीपीएम का कोई भी बंदा हमारी मां बहन को छेड़ेगा तो तापस पाल नहीं छोड़ेगा, वो रिवॉल्वर से गोली मार देगा, मैं अपने लड़कों को भेजकर उनका रेप करवाऊंगा। तब कोलकाता हाईकोर्ट ने कहा था कि इस बयान ने सभी हदें पार कर दी हैं, इनके खिलाफ एफआईआर होनी चाहिए। तापस पाल के माफी मांगने के बाद भी कोर्ट ने कहा कि किससे माफी मांगी गई है, जनता से या अपनी पार्टी से। 43 पन्नों के आदेश में अदालत ने कहा था कि अगर कानून बनाने वाला ही कानून तोड़ेगा और कानून का पालन कराने वाली एजेंसियां आंखें बंद कर लेंगी तो क्या इसे कोई सदस्य सभ्य मुल्क बर्दाश्त करेगा। तब BJP और कांग्रेस दोनों ने तापस की गिरफ्तारी की मांग की थी। मंत्री ने, केंद्रीय म-, राज्य मंत्री ने माफी मांग ली है, गिरिराज सिंह ने अभी नहीं मांगी है। आप जनता की सेवा के लिए बेचैन हमारे नेताओं को क्या हो जाता है? कहीं आप जनता ही तो गलत नहीं है, ऐसा तो नहीं कि आप ही ऐसी भाषा आजकल पसंद करने लगे हैं। क्या पता आप भी वही सोचते हो जो आपके नेता कहते हैं। एक बार सोचिएगा, प्राइम टाइम देखते देखते आपका भी टाइम कट जाएगा। हमारे साथ स्टूडियो में जॉन दयाल साहब वरिष्ठ पत्रकार हैं और राष्ट्रीय एकता परिषद के सदस्य भी हैं। गौरव गोगोई हैं, सांसद हैं कांग्रेस के। मनीष सिसोदिया प्रवक्ता आपके, संबित पात्रा साहब हैं BJP के राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं। संबित भाई, मैं आपसे जानना चाहता हूं कि किस मंत्री का बयान आपको बुरा लगा, गिरिराज सिंह का या sadhvi Niranjan Jyoti का?
देखिए, गिरिराज जी का बयान तो मैं नहीं सुना हूं, मगर आज सुबह से जिस प्रकार से साध्वी जी के बयान को बार-बार टेलीविजन चैनल में दिखाया जा रहा है, स्वाभाविक रूप से मैंने उसे सुना है। और इसमें कोई दो मत नहीं है कि राजनीतिक जीवन में एक परिमार्जित भाषा का प्रयोग, राजनीतिक जीवन में ही क्यों, किसी भी क्षेत्र में परिमार्जित वचन का प्रयोग, भाषा का प्रयोग करना ये बहुत अनिवार्य है।
हम्म, ठीक है, हम्म,
और जिस शब्द का प्रयोग साध्वी जी ने किया, ये शब्द प्रयोग नहीं होना चाहिए था।
पर ये कैसे हो गया? प्रधानमंत्री ने कहा था लाल किले से कि 10 साल तक इसमें सांप्रदायिक बातों पे, हिंसा पे मोरेटोरियम लगा के विकास की तरफ बढ़ाया जाए।
अब आप ही आप ही लोग उनकी बात या तो नहीं मानते हैं या नहीं समझ सके, वो भी Delhi में वो इस तरह का बयान दे रही हैं। गिरिराज सिंह का मैं बता सकता हूं, मैं आपको सुना भी दूंगा आप कहेंगे तो, वो ये अरविंद केजरीवाल की तुलना मारीच से कर रहे हैं।
नहीं, मैं इसे
एक राक्षस है रामायण में जो फिर मृग मरीचिका वो सोने की हिरण बनकर आता है और फिर सीता के हरण से उसका संबंध है।
नहीं नहीं आ, आ, नहीं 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 ये ये ठीक नहीं है। अरविंद जी अरविंद जी राक्षस वो तो इंसान है, ऐसे उनको राक्षस कहना ठीक नहीं है, मगर शायद उन्होंने एक मेटाफोरिकल वे में कहा होगा कि मरीच जिस प्रकार एक मायावी पुरुष था, जहां तक मुझे याद आ रहा है।
हम्म राक्षस बोला है उन्होंने। हाँ हम्म नहीं, गिरिराज जी ने बोला, तभी मैंने आपसे बोला कि किस मंत्री का बयान आपको ज्यादा बुरा लगा।
अरविंद राक्षस थोड़ी हैं अरविंद जी, ऐसा बोलना ठीक नहीं। हाँ नहीं नहीं, राक्षस वाला को हटा देते हैं, मगर मरीच जहां तक है वो देखिए माया
हम्म मारीच, मरीज नहीं, आप डॉक्टर हैं। <laughs>
<laughs> नहीं नहीं मरीज नहीं, मारीच जहां तक है वो देखिए एक माया के आवरण को डिस्क्राइब करता है कि किस प्रकार रूप बदलते रहते हैं और ठग कर ठगते रहते हैं।
हाँ, सारे धार्मिक व्याख्याओं का एकाधिकार, मतलब मैं क्या कहूं।
तो तो
रामजादा शब्द आपने सुना था इससे पहले संबित जी?
नहीं नहीं मैंने नहीं सुना था और मुझे लगता है बहुत ज़्यादा इसको डिस्कस करने की भी आवश्यकता नहीं होनी चाहिए, क्योंकि हाँ
सुना था? हम्म हाँ, बात ठीक है, लेकिन कहीं इसका संबंध मानसिकता से तो नहीं है। बार बार इस तरह से कहना कि राम के, राम को मानने वालों की सरकार चाहिए, हिंदू मुसलमान या ईसाई भी जो है वो राम की संतानें हैं, इस वाले हिस्से पर भी आपको बुरा लगा या ये ठीक कहा उन्होंने?
नहीं देखिए दो दो तीन चीज दो चीजें आप अगर अलाउ करेंगे तो मैं बहुत संक्षेप में रख दूं।
जी
एक तो है कि इस पूरे मामले को भाषा की अभद्रता के आईने से तो देखा जा सकता है, मगर कम्युनल मानसिकता के आईने से देखना उचित नहीं होगा।
हम्म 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 क्यों उन्होंने?
क्यों नहीं होगा मैं बताता हूं।
हाँ
पहला, वो एक साध्वी हैं और उन्होंने स्वाभाविक रूप से पूरे जीवन, नहीं बता रहा हूं, पूरे जीवन राम की भक्ति की है।
हम्म वो एक मंत्री भी हैं। हाँ हाँ हम्म
तो जो व्यक्ति किसी भी ईश्वर का, राम हो या अल्लाह हो या जीसस हो, किसी की भी भक्ति करता है तो स्वाभाविक रूप से वो कहता है कि पूरा संसार उन्हीं की संतान है।
ये बात ठीक नहीं संबित जी। देखिए आप, आप मैं समझ रहा हूं कि आप कैंसर के डॉक्टर हैं, पेट के डॉक्टर, नहीं नहीं ये बात ठीक नहीं है।
उसको एक धार्मिक रूप से देखने की आवश्यकता है, उसको राजनीतिक रूप से देखने की आवश्यकता नहीं होना चाहिए।
देखिए ये कहना कि जो मुसलमान है, ईसाई है, वे सभी राम की संतानें हैं,
नहीं, वो ठीक नहीं है, मानता हूं, मगर देखिए अगर धार्मिक दृष्टिकोण से देखें तो अगर कहा जाए कि ईश्वर अल्लाह तेरो नाम, तो अब नाम तो अब अलग अलग है।
हाँ ये बात तो नहीं है, ये तो बात नहीं है, है ना?
अब गांधी जी भी कहते नहीं, गांधी जी भी कहते थे ना कि ईश्वर अल्लाह तेरो नाम।
तो फिर वो खुद को भी कहे ना कि वो भी आ, वो भी अल्लाह की संतानें हैं, वो भी जीसस की संतानें, वो तो इन्होंने नहीं कहा।
हाँ हाँ तो है ना, सब सब हम लोग सब सबके संतान हैं, ईश्वर के भी, अल्लाह के भी, वाहेगुरु के भी, जीसस के भी, सबके हैं, इसमें क्या आपत्ति थोड़ी होनी चाहिए।
इसीलिए नहीं संबित जी, इसीलिए मैं ये कह रहा हूं कि भाषा की अभद्रता, जबान फिसलने की बात नहीं है। मतलब दो आपके मंत्री एक ही दिन Delhi में इस तरह की बातें कर रहे हैं।
नहीं देखिए, बहुत बड़ी बात यह है कि पार्टी ने संज्ञान में लिया, खुद मंत्री को भी लगा कि यह उचित भाषा का प्रयोग नहीं हुआ, त्वरित त्वरित रूप से सदन के पटल पे क्षमा याचना की।
हाँ हम्म
मुझे लगता है this should be a closed affair.
हम्म कौन सा वाला? नहीं नहीं, जो गाली दिए है ये तो गाली वाले पे तो ठीक है, उन्होंने रामजादे के समानांतर एक गाली दी जिसके लिए माफी मांगी।
सदन का जो काम है,
क्या उन्होंने इस बात के लिए भी माफी मांगी है कि जो मुसलमान हैं, ईसाई हैं, वे सभी राम की संतानें हैं?
नहीं नहीं, देखिए, हमें देखिए जितना नहीं नहीं, देखिए, अगर आपको लगता है कि ऐसा कुछ कह के उन्होंने डैमेज किया है तो हम और फर्दर डैमेज कर रहे हैं बार बार ऐसा कुछ कह के।
मैं ये जानना चाहता हूं। हाँ हाँ,
मुझे लगता है उनके मन में किसी को हर्ट करने का इंटेंशन नहीं था, ऐसा उन्होंने खुद कहा है।
कैसे नहीं था? ये बात क्या है? ये किसी को खुश करने की बात है क्या संबित भाई?
नहीं, उन्होंने राजनीतिक रूप से एक विषय रखा, उस आ, उ,
आप भी बताइए, मतलब आप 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 किसका बचाव कर रहे हैं? अपने मंत्री का बचाव कर रहे हैं या अपने प्रधानमंत्री के सुझाव का बचाव कर रहे हैं, जिनके इस बात का सबने स्वागत किया था?
नहीं नहीं, बचाव में किसी का, यहाँ कोई किसी का बचाव नहीं कर रहा है, यहाँ कोई किसी का बचाव नहीं कर रहा है, जो फैक्ट्स है वो रख रहे हैं।
ये इंटेंशन इसमें नहीं था। वेंकैया नायडू कहते हैं कि उसमें इंटेंशन नहीं था ऐसा। मुसलमान हो या ईसाई हो, सारी राम की संतानें हैं, देश को मानने वाले की, की सरकार चाहिए, जो ये नहीं मानते देश को नहीं मानते, ये कहा उन्होंने।
देखिए, नहीं सुनिए ना रवीश जी, मैंने कहा ना राष्ट्रपिता, देखिए राष्ट्रपिता महात्मा गांधी, उन्होंने खुद कहा है कि ईश्वर अल्लाह तेरो नाम, वहां तो जाके सबका समागम हो जाता है, कोई अल्लाह अलग राम अलग ऐसा थोड़े ही है।
हाँ भाई, वो वो अगर वो गांधी का वो भजन करने लगे तो, तो फिर उनकी भजन की समझ बदल जाएगी, लेकिन वो मानने के लिए तैयार नहीं है ना। लेकिन आप, मुझे आपके जवाब से लग रहा है कि आ, फंसाया है उन्होंने, और आप ये जानते हैं कि आ, इसीलिए मुझे मुझे मैंने Delhi की जनता से भी पूछा है कि हो सकता है कि वो भी इतनी मासूम ना हो, उसको भी आजकल यही भाषाएं पसंद आने लगी हो तो वो ये जाने और ये समझे। लेकिन ये ये कहना कि जो राम को नहीं मानता देश को नहीं मानता, जो आपको वोट नहीं करेगा वो देश को नहीं करेगा, तो इसका मतलब है कि अपने मंत्रियों को थोड़ा आपको लोकतंत्र की एक बुनियादी बुकलेट, जैसे कांग्रेस ने यू टर्न का तैयार किया है, आपको भी एक देना चाहिए कि ऐसी मानसिकता ना निकले। हमारे साथ गौरव गोगोई हैं, एमपी हैं कांग्रेस के। आ, एक तरह से आ, आज आम दिनों की तरह आक्रामक रहने वाले हमारे प्रिय प्रवक्ता संबित पात्रा जी उतने आक्रामक नहीं हैं, तो क्या ये ठीक नहीं है गौरव जी कि आ, उन्होंने कम से कम वो इसको सपोर्ट नहीं कर रहे हैं किसी भी तरीके से, उनके भाषण के किसी भी अंश से, तो अंत में समझदारी की जीत हुई गौरव।
रवीश जी, मुझे सबसे पहले आ, ये कहना पड़ेगा कि मंत्री जी को पूरे 24 घंटे क्यों लगे माफी मांगने के लिए?
हम्म
वो मोदी सरकार, प्रधानमंत्री सरकार के एक वो वरिष्ठ मंत्री हैं, उन, उन्होंने उनको कल ही माफी मांग, मांग लेना चाहिए था।
हम्म हम्म
जैसे ही उनके मुंह से वो शब्द निकला उसी समय उनको समझ आ जानी थी कि उन्होंने कुछ गलत कहा, उसी समय सबके सामने उनको माफी मांगनी चाहिए थी।
हम्म हम्म
लेकिन आज सुबह भी आपके मीडिया के अलग अलग जर्नलिस्ट के सामने वो उन्होंने माफी नहीं मांगी और लोकसभा के पटल पे भी उन्होंने ये कहा कि अगर मेरी बात से किसी को खेत पहुंची हो, अगर मेरी बातों से किसी को ठेस पहुंची हो तो मतलब वो अभी भी स्वयं वो ये नहीं मानती कि उन्होंने कुछ गलत कहा।
हम्म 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 हम्म
तो मुझे आज उन्होंने जो एक स्टेटमेंट दिया, उस स्टेटमेंट पे हम हम जनता हम कितना विश्वास कर, कर सकते हैं उस पर भी मुझे डाउट है, उस पर भी मुझे एक आ, संदेह है।
हम्म हम्म
तो मैं चाहता हूं कि ये चुनावी भाषाओं जो में है, इसमें चुनावी भाषाओं में जनप्रतिनिधियों को रोक देनी चाहिए कि वो भाषा की जो लक्ष्मण रेखा है उस लक्ष्मण रेखा को वो पार ना करे।
हम्म हम्म ठीक है।
गाली देने से हम वोट नहीं जीत सकते। ये 2014 लोकसभा निर्वाचन में बहुत अलग अलग प्रकार के भाषाओं और शब्दों का इस्तेमाल किया गया है, उससे हम दूर हटना चाहते हैं।
हम्म हम्म
और क्योंकि ये मंत्री जी एक साध्वी भी हैं, साध्वी हिसाब से मैं चाहता था कि वो जन वो जन सभा में जाके शांति की बातें करें, संविधान की बातें करें, वो हार्मनी की बातें करें, लोगों को एक साथ जोड़ने की बातें करें।
हम्म
लेकिन जिस प्रकार उन्होंने भाषा का प्रयोग करते हुए कहा कि अगर हम बीजेपी के जो धर्म के प्रति जो उनके सिद्धांत हैं, या हम उनके साथ हैं या उनके अगर विपरीत है तो हमें जहन्नुम में जाना पड़ेगा।
जी। हम्म
ये जिस ये जिस जिस प्रकार की वो बातें कर रहे हैं, मैं चाहता हूं कि वो आज उन्होंने लोकसभा के पटल में इसका उन्होंने एक्सप्लेनेशन नहीं दिया, इसका उन्होंने क्लैरिफिकेशन नहीं दिया कि जो लोग रामजादा नहीं है तो वो कौन है, वो किसकी किसको टारगेट कर रहे थे, उसका उन्होंने आज विश्लेषण नहीं किया।
हम्म ठीक है, ठीक है। हमारे साथ आ, जी। हम्म
लेकिन मैं चाहता हूं कि संबित जी,
रामजादा मेरे ख्याल से पौराणिक शब्द होगा, मतलब पुराणों में कहा गया होगा वो। अभी ठीक है, अभी मैं डिटेल निकालूंगा। हमारे साथ आ, हमारे साथ मनीष सिसोदिया भी हैं, आ, जो माया,
देखिए रवीश जी, रवीश जी आप देखिए, बीजेपी बीजेपी दल ने लोकसभा निर्वाचन में शहजादा का शब्द यूज किया, आज रामजादा यूज करें, अलग भी यूज करें, तो ये आपको एक पैटर्न देख रहे हैं, ये, ये एक पैटर्न है।
हाँ वो ज्यादा हो जा रहा है, ज्यादा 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 हो जा रहा है इनका। ठीक है।
आप।
हमारे साथ मायावी रक्षक मारीच की पार्टी के मनीष सिसोदिया हैं, प्रवक्ता मारीच समुदाय के। मनीष जी, मैं आपसे जानना चाहता हूं कि क्या आपने राहत महसूस की कि संबित पात्रा ने आपको मारीच वंश से अभी मुक्ति दे दी? उन्होंने कहा कि इस तरह के विश्लेषण हो जाते हैं एक तरह से रूपक के रूप में, मेटाफर के रूप में, और इसे ज्यादा बढ़ा चढ़ाकर नहीं देखना चाहिए।
देखिए, संबित भाई जैसे नेताओं से उम्मीद यही की जाती है और वो उम्मीद के मुताबिक ही बोल रहे हैं। हम उनसे उम्मीद नहीं कर सकते कि वो ऐसी चीज़ों की तारीफ करेंगे, ऐसी चीज़ों को सपोर्ट करेंगे। लेकिन मेरा एक थोड़ा सा इसमें ब्रॉडर क्वेश्चन है कि कल जब ये मुद्दा आया और मीडिया ने मुझसे भी सवाल किए तो मैंने थोड़ा सा गूगल करने की कोशिश की कि आखिर नेताजी की हिस्ट्री क्या है।
हम्म
तो ये तो मार्च में मोदी जी की एक रैली में यही भाषा इस्तेमाल करते हुए फिर मीडिया द्वारा पकड़ी गई थी, मीडिया द्वारा रिपोर्ट की गई थी।
हम्म हम्म
अब एकदम यही भाषा जो कल इन्होंने जुमला इस्तेमाल किया, वही जुमला इन्होंने झारखंड की एक रैली में किया, मोदी जी से पहले ये बोली और वहां उन्होंने इसका इस्तेमाल किया।
हम्म
उसके बाद मीडिया में भी खूब छपा ये अखबार, आप गूगल कर लीजिए।
हम्म हम्म
उसके बाद जैसे ही आगे देखते हैं तो इनको टिकट भी मिला, इनको मंत्री पद भी मिला। तो हमें ये समझना पड़ेगा कि भारतीय जनता पार्टी की ऑफिशियल लाइन इस तरह के आक्रोश पर, इस तरह के जो इनका एक्सप्रेशन है, इस पे है क्या कि अगर कोई नेता इनका स्टेज से खड़े होके इस तरह की भाषा देता है, भाषण देता है, तो उसको ये अखबारों में छपता भी है, ऐसा नहीं कि अननोटिस जाता है, पहले मार्च में भी छपा, तो वो कैसे उनको टिकट मिला ऐसी बात करने वाले नेता को, कैसे उनको ताकीद के बिना फिर मंत्री बना दिया गया और उसके बावजूद वो इस्तेमाल कर रही हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो एक तो चीज है ये, ये भारतीय जनता पार्टी को मुझे लगता है कम से कम बताना चाहिए।
ये जी। पर फ़िलहाल आप फ्रेम में आदमी लग रहे हैं, कोई हिरन उरन बन के नहीं आए हैं, ठीक है।
हाँ,
पर संबित जी एक बात बताइए कि देखिए गिरिराज सिंह का भी एक हाँ
दूसरा, दूसरी एक मिनट रवीश, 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 मैं लेकिन एक चीज रखना चाहता हूं यहां पर अभी मेरे,
मैं इसका उत्तर देना चाहूँगा।
हाँ प्लीज़ हाँ कह लीजिए मनीष, कह लीजिए फिर।
हाँ वो उत्तर दीजिएगा, लेकिन मैं एक और कह दूं कि Delhi में भारतीय जनता पार्टी के पास समस्या ये हो गई है कि पिछली बार अभी थोड़े दिन पहले इन्होंने भारतीय जनता पार्टी ने संसद में Delhi का बजट रखा था, उसमें इन्होंने बिजली के दाम कम नहीं किए, जबकि ये
हम्म
तो फिर बिजली आ
लोकसभा चुनाव से पहले भी एक इन्होंने Delhi के लिए अलग से मैनिफेस्टो जारी करके कहा था कि हम बिजली, एक मिनट, कि हम बिजली के दाम कम करेंगे, अलग से मैनिफेस्टो लोकसभा चुनाव में कहा था।
जल्दी जल्दी, हाँ अब पॉलिटिक्स हो रही है, हाँ। हम्म हाँ
तो बिजली पे कुछ नहीं कर रहे, पानी पे कुछ नहीं कर रहे, रिश्वत नहीं बंद करवा पाए, नगर निगम में हालत खराब है,
हम्म ठीक है।
ओहो, ये
फोटो छाप सफाई चल रही
संबित भाई
मैनिफेस्टो थोड़ी
है, तो अब इनके नेताओं
एक बात बताइएगा, देखिए
छापना है,
की ऑफिशियल लाइन बन रही है।
ये एक ना मानसिकता की भी बात है।
ये मैनिफेस्टो थोड़ी छापना।
आरएसएस प्रमुख कहते हैं कि जो इस देश में है उसको सबको हिंदू कहना पड़ेगा। आपकी साध्वी जी आके कहती हैं कि जो ये सब राम की संतानें हैं, है ना। तो कहीं ना कहीं ये ट्रैक चला आ रहा है ना, कहीं सोच में तो है कि इसलिए वो जबान निकली है और कैमरे पर रिकॉर्ड हो गई है।
मैं उत्तर दे दूं जरा रवीश जी।
हाँ
देखिए, पहली बात तो है, और मैं बहुत साफगोई से कह रहा हूं, गलती हुई, गलती सुधारने का प्रयास हुआ, उसको सुधार लिया गया।
नहीं, लेकिन ये ये ट्रैक तो चला आ रहा है। देखिए गिरिराज सिंह को पहली बार मंत्री नहीं बनाया गया, यही कहा गया कि उन्होंने पाकिस्तान वाला बयान दिया था, वो सबको पाकिस्तान भेज रहे थे, आ गया पाकिस्तान से कोई और शपथ ग्रहण में।
नहीं, मैं मैं जवाब दे रहा हूं, मैं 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 पांच सेकंड में तो जवाब नहीं दे पाऊंगा ना, मैं पांच सेकंड में तो जवाब नहीं दे पाऊंगा ना। हाँ, मैं पांच सेकंड में जवाब नहीं दे पाऊंगा ना, थोड़ा टाइम दीजिएगा जवाब दूंगा।
अच्छा ठीक है,
देखिए, गलती हुई, गलती सुधार लिया गया, क्षमा याचना कर ली गई, मगर एक अंग्रेजी में कहावत है कि जो वही व्यक्ति पत्थर फेंके जिसने कभी अपने जीवन में पाप नहीं किया है।
हाँ। हम्म हम्म रोटी का गाना है ये तो, हाँ हाँ बाइ, बाइबल में भी है, अच्छा अच्छा
आज जो हमें प्रश्न पूछ रहे हैं जी, आज जो हमें प्रश्न पूछ, ये बाइबल में है, ये बाइबल में है कि वही पत्थर मारे जिसने कभी जीवन में पाप नहीं किया है।
हाँ।
और आज हमें जो पत्थर मार रहे हैं वो तो पहाड़ पे या टीले पे बैठे हुए हैं।
नहीं, वो बात सही है संबित भाई, वो सही है कि इन लोगों ने भी अनाप शनाप बना बयान दिए हैं, ठीक है।
मेरे नहीं नहीं मे, मेरे मित्र, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, नहीं नहीं, वो वन, मैं एक महत्वपूर्ण सवाल मैं अपने मनीष सिसोदिया भाई से पूछ रहा हूं। मनीष भाई, आप देखिए, आपने एक वाजिब सवाल उठाया है, मगर आप बताइए, आप ही के एक मंत्री थे कैबिनेट में, जो Delhi में कैबिनेट चल रही थी, उन्होंने कहा कि मुझे बहुत बड़े बड़े लोगों के मुंह पे थूकना है। आपने क्षमा याचना पांच सात दिनों बाद किया, मगर आपने उनको मंत्रिमंडल से हटाया क्या? आप उनको टिकट नहीं देंगे क्या इस बार? आप बताइए कि आप उनको उससे से टिकट नहीं देंगे।
पर संबित साहब आप बताइए ना कि आप कलकत्ता में तापस पाल से गिरफ्तारी की बात कर रहे थे ना, इसी तरह के बयान पे तापस पाल की गिरफ्तारी की बात मांग कर रहे थे कि नहीं कर रहे थे?
तो आज अरुण जेटली जी ने बहुत स्पष्ट रूप से कहा है कि अगर किसी को
हाँ
रवीश, ये जवाब नहीं हुआ, ये तो सवाल हो
दिक्कत है तो एफआईआर
नहीं, गरीब
गया।
करवाइए।
हैं आप, इनको गरीब होने पर छूट देंगे आप।
संबित भाई जवाब तो दे देते।
आप किसी को मंत्री बना रहे हैं और गरीब होने की छूट पे तो आप बिहार में जीतन राम मांझी को रोज घसीटते रहते हैं, उनको कहाँ छूट मिल गई?
नहीं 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 नहीं, जी, जी, जीतन राम मांझी भी विक्टिम है, जीतन राम मांझी भी विक्टिम है,
तो गरीब, आप पैमाना तो एक अखिल भारतीय रखिए ना, अब आप विश्व विजयी पार्टी हैं।
संबित जी,
जीतन राम मांझी नीतीश कुमार के विक्टिम है।
हाँ
वो जो नीतीश कुमार कहते हैं बेचारे जतीन जीतन राम मांझी को बोलना पड़ता है, वो तो विक्टिम है।
नहीं, आप उनको तो उनको का उनका तो रोज आप उनको कभी नहीं छोड़ते हैं। तो वो भी अपनी जाति से पहली बार बने हैं, वो भी गरीब समुदाय से आते हैं। ये गरीब समुदाय वाला कहाँ से आप इसमें टर्न ला रहे हैं?
नहीं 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 जीत मैं तो कह रहा हूँ जीतन राम मांझी तो एक विक्टिम है, असली जो कल्प्रिट है वो तो नीतीश कुमार है।
हाँ, उनके भाषण को तो देख के नहीं लगता है। हिंदुस्तान के मैं किसी कल किसी गरीब से के पास जाके उसका टेस्ट लेता हूं, वो तो नहीं बोल पाएगा कि इस देश में जो राम को नहीं मानता उस देश को नहीं मानता है।
हम नीतीश जी को अटैक करते रहते हैं।
वो ये बात नहीं बोल पाएगा कि मुसलमान और ईसाई इस देश के राम की संतान है। इस देश का गरीब ऐसा नहीं बोल पाएगा। वो यही पूछेगा कि महँगाई कम हुई कि नहीं हुई, नौकरियाँ मिल रही है कि नहीं, लाखों में। किसान होगा तो पूछेगा कि सौ रुपया पे डेढ़ सौ रुपया का मुनाफा मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। वो मिलेगा, लेकिन वो अलग बात है। जॉन साहब ठीक है, नहीं ठीक है, मैं अब आ रहा हूं इसमें कि एक Delhi में जो चर्च में जब आग लगी लगाई गई, ठीक है, इस पर अब एसआईटी की जाँच हो रही है और अच्छा ही किया आप लोगों ने कि इसको लेकर बहुत ज्यादा ऐसे बयान, किसी पर शक, किसी
इसका जवाब नहीं है, इन इन मुद्दों का जवाब नहीं है।
नहीं रवीश जी, आपने कहा आग लगाई गई, ऐसे कैसे पहले से कह सकते हैं जब एसआईटी का रिपोर्ट नहीं आया है?
पर टारगेट नहीं किया। हाँ, मैं खुद कह रहा हूं तो एसआईटी की उस पर जाँच हो रही है।
हम और आपने अभी कहा कि आग लगाई गई,
नहीं, वो हवा से जल गई, उसमें आग नहीं लगाई गई
संबित जी इतना उत्तेजित
हाँ तो
तो ऐसे जल गई
क्यों हो रहे हैं?
ये वेट करते हैं ना
होगी, वो कोई कारण
इतना
एसआईटी की रिपोर्ट का।
होगा उसमें।
उत्तेजित क्यों हो रहे हैं?
जी।
हाँ सुनिए, तो मैं कह रहा हूं कि ये अच्छा था कि आपने किसी को अभी तुरंत दोषी नहीं ठहराया था, जिससे ये बात विवाद होता और बहस किसी और डोमेन में चली जाती और फिर मामला फिर भावुकता पैदा करने का हो जाता।
वो आसन हो सकता है, इसमें उत्तेजित होने की क्या बात है?
मैं ये जानना चाहता हूं कि Delhi में जो ये घटना हुई है, आप इसे दुर्घटना के स्तर पर ही देखना चाहते हैं या ये सब बहस जो त्रिलोकपुरी बवाना के पास जो चलते चली आ रही है उनसे जोड़कर आप देखना चाहते हैं?
हम तो अंधे होंगे अगर इसको सिर्फ एक चर्च की बिल्डिंग के अंदर इतनी बड़ी आग मान लें कि सब कुछ तहस नहस हो गया। जो हमारे ईस्ट चीज़ें हैं सब क्रॉस, बाइबल सब ध्वंस हो गई।
हम्म
अगर हम इसको सिर्फ आग ही मान के चले तो एक अंधापन होगा।
हम्म
आग है और बहुत बड़ी आग है, ये सिर्फ चर्च के अंदर नहीं है, काफी जगह लगी हुई है। और जो Delhi में हुआ है उस चीज का शिखर है जो मध्य प्रदेश के गांवों में हो रहा है। इसी भी इतवार को जब Delhi में आग लग रही थी वहां पर दो हाउस चर्चेस के ऊपर अटैक हुआ। जो छत्तीसगढ़ में हो रहा है जहां पे फादर्स को कहा जा रहा है आप अपने आप को फादर मत कहिए, आचार्य कहिए, सरस्वती जी की स्टैचू
हम्म आचार्य, ये सारे प्राइवेट स्कूल इंग्लिश मीडियम वालों को आचार्य कहना चाहिए।
कहना चाहिए।
हम्म हाँ, वो ठीक है।
नहीं, फादर्स को सिर्फ फादर कहना मना हो गया है।
हम्म फादर्स को, हाँ।
आप शिक्षा की देवी की स्टैचू लगाइए।
हम्म हम्म
जिस तरीके से कम्युनिटी को प्रेशराइज किया जा रहा है, छत्तीसगढ़ में कहा जा रहा है गांव दर गांव कि यहां पर वही आएगा जो एक धर्म विशेष का होगा, बाकी धर्मों के लोग, बाकी धर्मों के प्राचार्य, बाकी धर्मों के धर्मास्थल इन गांवों में नहीं रहेंगे।
हम्म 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 हम्म
क्या ये चीजें अलग-अलग हैं? क्या ये फिसली हुई जुबान है क्या?
हम्म
इसको अगर हम अलग-अलग सोचेंगे, मेरा ख्याल है हम बहुत बड़ी भूल कर रहे होंगे। देश के साथ एक तरीके से जो खतरा आ सकता है उसके तरह आंख मीच के कबूतर की तरह बैठे हुए होंगे। मेरा ख्याल है प्रधानमंत्री का, मुख्यमंत्रियों का यह दायित्व है कि इसको गहराई से देखें, पैटर्न इसका देखें, इसके पीछे जो मानसिकता है वो देखें, जो लोग हैं उनको देखें।
ठीक है। हम्म हम्म
हम, हम, हम कोई पुलिस वाले थोड़ी हैं, हम क्यों कहेंगे किसने आग लगाई? यही तो पुलिस से पूछ रहे हैं किसने आग लगाई।
आपने जैसे कहा अपने आप हवा से तो आग नहीं लग गई है, कोई आकाश से पति का तो वो तो जांच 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 आएगी।
हम्म। तो वो जांच होगी, तो एसआईटी की जांच से आप संतुष्ट हैं? मतलब अब एसआईटी के गठन से तो आप संतुष्ट हैं ना?
नहीं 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 नहीं, हमने प्रधानमंत्री से याचना की है, गृह मंत्री से याचना की है, ज्ञापन दिया है, हमको इसकी न्यायिक जांच चाहिए।
हाँ ठीक है, चाहिए, ठीक है, ठीक है, हाँ।
सुप्रीम कोर्ट के जज से, हाई कोर्ट के जज से न्यायिक जांच चाहिए, जिसका पुलिस की इन्वेस्टिगेशन एक पार्ट हो जाता है।